तो हर्याना के ग्रह मंत्री अनिल विजने राहूल गांदी और भुपेन सिंग धुद्दा पतंस का साथ विजने राहूल गांदी को राजडिती का बालग का कॉंग्रिस के पूर्वध्यक्ष राहूल गांदी ने एक बयान में कहा है कि मोदी की कमजोर नीती का चीन ने फायदा उठाया है इस पर पलटवा करते हुए हर्याना के ग्रह एवं स्वास्ते मंत्री अनील विज ने राहूल गांदी को राजनीती का बालक बता दिया अनिल विज ने निशाना साते हुए कहा है कि राहूल गांदी पहले अपने परिवार का इतिहास पढ़ कर आए और फिर भारत चीन मसले पर बात करे राहूल गांदी एक राजडेती के बालक है जिनको पिछला इतिहास मालूम नहीं है चैना ने कांगरस के राज में फैदा उठाया चैना ने कांगरस के राज में हमारी जमीनों पर कबज़ा किया हमारे राज में तो एक इंच जमीन पर भी कोई कबजा ना कर सका है ना करने दिया जाएगा साथ अनील विच ने हर्याना के पूर मुख्य मंत्री और कॉंग्रिस नेता भुपेंद्र सिंग हुड़ा पर भी निशाना सादा अनील विच ने हुड़ा के उस बयान पर बलटवार किया जिसमें उन्होंने हर्याना की कानून विवस्ता पर सवाल खड़े किये थे विच ने कहा कि हर्याना में कानून विवस्ता दुरस्त है उन्होंने हुड़ा से ही सवाल किया कि वीजेपी के राज में कोई एक ऐसा केस बताएं जिसमें पुलीस ने कारवाही ना की हो हर्याना में करूण विवस्ता पर पूरी तरह से निंतरन है हुड़ा साथ कोई एक केस बता दें कि जिसमें हमने कारवई ना की हो और हुड़ा साथ के राज में मैं केस बता हूँ लोगों को FIR करवाने के लिए DGP के दफ्तर के बार जाके आतमत्या करने पड़ते थी वैसे पहला मौका नहीं है जब अनील विज ने राहूल गांधी पर निशाना साथ हो टोटल टीवी के लिए अंबाला से क्रेश्नु बालिक रिपोर